हाय एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Kosh App पे ग्रुप लोन अप्लाई करने का प्रोसेस। इसके लिए आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होना ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से आप मिनिमम तीन लोगों का ग्रुप बना के Kosh App पे ग्रुप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्ले स्टोर पे जाके Kosh App सर्च करें और वहां से उसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल होने के बाद ऐप ओपन करें और अपनी लैंग्वेज चूज़ करें। अगली स्क्रीन पे आपको कुछ परमिशंस को अलाउ करना होगा। अलाउ करने के लिए नीचे दिए गए बॉक्स पे क्लिक करके I agree पे क्लिक करें। लॉगिन करने के लिए अपना मोबाइल नंबर एंटर करें। अब आपके एंटर किए हुए मोबाइल नंबर पे एक सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा। ये ओटीपी आप चाहें तो एसएमएस पे रिसीव कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप पे। इन दोनों ऑप्शन में से किसी एक पे क्लिक करें। अगर आपको कभी ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो रिसेंट ओटीपी पे क्लिक करें और अगर ओटीपी रिसीव हो जाता है तो ओटीपी एंटर करके सबमिट ओटीपी पे क्लिक करें। लॉगिन होते ही आप पहुंच जाएंगे Kosh App की होम स्क्रीन पे। यहाँ पे ग्रुप लोन अप्लाई करने के लिए गेट अ ग्रुप लोन पे क्लिक करें। अब स्टेप नंबर वन पे आपको अपने को बोरोवर्स यानी कि जिनके साथ आप लोन लेना चाहते हैं उन्हें ऐड करना होगा। ग्रुप लोन अप्लाई करने के लिए आपको मिनिमम तीन लोगों की ज़रूरत होगी। आप अपने साथ अपने दो को बोरोवर्स ऐड कर सकते हैं। ऐड को बोरोवर वन पे अपने पहले को बोरोवर की डिटेल्स डालें। इसके लिए उसका नंबर एंटर करें और उसके साथ अपना रिलेशन बताएं। इसमें आप अपने फैमिली मेम्बर्स को ऐड नहीं कर सकते। ठीक इसी तरह से अपना को बोरोवर टू भी सेलेक्ट करें। इसके बाद सेंड इनवाइट पे क्लिक करें। अगर आपके पास कोई रेफरल कोड है तो आप रेफरल कोड भी एंटर कर सकते हैं। इसके बाद स्टेप नंबर टू पे पर्पस ऑफ लोन यानी कि जिस वजह से आप लोन ले रहे हैं वो पर्पस सिलेक्ट करें। अब आप आ जाएंगे स्टेप नंबर थ्री पे, जहाँ पे आपको अपना लोन अमाउंट एंटर करना होगा। यहाँ पे लोन टेनर सेलेक्ट करें और उसके बाद अपना और अपने को बोरोवर्स का लोन अमाउंट एंटर करें। लोन अमाउंट एंटर करते ही आपको आपके लोन से जुड़ी हुई सारी डिटेल्स नीचे दिख जाएंगी, जैसे आपको कितनी ईएमआई पे करनी है, कितना लोन अमाउंट आपको डिस्बर्स होगा, ये सारी डिटेल्स आप नीचे देख सकते हैं। इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर दें। केवाईसी के लिए आपको तीन स्टेप्स कंप्लीट करने होंगे, बेसिक डिटेल्स, एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स और बैंक डिटेल्स। यहाँ पे इन तीनों में से आप जो भी स्टेप पहले कंप्लीट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। उस स्टेप पे क्लिक करें। अब यहाँ पर सबसे पहले अपना फोटो ऐड करें और फादर्स नेम में अपना फादर का नेम एंटर करें। अब मैप पे जाके अपना एड्रेस सेलेक्ट करें। आप मैप से भी कर सकते हैं और मैनुअली भी एंटर कर सकते हैं। अगर ये आपका खुद का घर है तो ओन पे क्लिक करें। अगर आप रेंट पे रहते हैं तो रेंटेड पे क्लिक करें। अब पैन कार्ड नंबर पे अपना पैन कार्ड नंबर और आधार कार्ड नंबर पे अपना आधार कार्ड नंबर ऐड करें। ये आप डिजी लॉकर से भी कर सकते हैं अगर आपका आधार आपके डिजी लॉकर से लिंक है तब। इसके लिए जहाँ पे पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड फोटो अपलोड करते हैं वहाँ पे जाके आप यूज़ डिजी लॉकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। इसके बाद डिजी लॉकर वाली स्क्रीन पे अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करें। नंबर एंटर करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी एंटर करें और सबमिट पे क्लिक कर दें।
इसके बाद डिजी लॉकर से आपकी इन्फॉर्मेशन यानी कि आपका Aadhaar card, PAN card number और आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड की फ़ोटो ऑटोमेटिकली फैच हो जाएगी। इसके बाद ऑल्टरनेट कॉन्टैक्ट डिटेल में एक ऑल्टरनेट कॉन्टैक्ट डिटेल डालें, यानी कि आपके अलावा Kosh किससे संपर्क कर सकता है उसकी डिटेल्स यहाँ पे एंटर करें और नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। जैसे ही आपका बेसिक डिटेल्स वाला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा, ये ब्लू से ग्रीन हो जाएगा। अब ठीक इसी तरह से अपना अगला स्टेप कंप्लीट करें। अब एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स में अगर आप कहीं पे काम करते हैं तो सैलरीड, और अगर आपका खुद का कुछ काम है या आपका खुद का बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करें। अब यहाँ पे मैप पे जाके अपने ऑफिस का एड्रेस सेलेक्ट करें, जैसे आपने अपना घर का एड्रेस सेलेक्ट किया था। अब इसके नीचे सारे डिटेल्स फिल करें। सेलेक्ट एम्प्लॉयर कैटेगरी में जाके अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करें। कैलेंडर पे जाके वो डेट सेलेक्ट करें जब आपने यहाँ पे काम करना स्टार्ट किया था। इसके नीचे अपनी सैलरी एंटर करें और इसके नीचे अपना सैलरी स्लिप या फिर आईडी कार्ड अपलोड करें। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दें। अब आपका आखिरी स्टेप बैंक डिटेल्स भी कंप्लीट करें। इसके लिए आपको अपनी बैंक डिटेल्स फिल करनी होंगी, जैसे आपका बैंक अकाउंट नंबर, आपका आईएफएससी कोड, और इसके नीचे आपको तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। अब यहाँ पे आपको अपलोड बैंक स्टेटमेंट और अपलोड पासबुक के साथ एक अकाउंट एग्रीगेटर का ऑप्शन भी दिखेगा, इस पर क्लिक करें। क्लिक करते ही आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे अकाउंट एग्रीगेटर पर। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पे आप एंटर करें। ओटीपी एंटर करके लॉगिन करने के बाद आपके मोबाइल नंबर से जितने भी बैंक रजिस्टर्ड हैं उन सभी बैंक्स की डिटेल्स आपको दिखेंगी। आपको जिस बैंक का बैंक स्टेटमेंट चाहिए उस बैंक को सिलेक्ट करके डन पे क्लिक करें। अगर आपका ये नंबर आपके बैंक से रजिस्टर्ड नहीं है तो आप ऐड पे क्लिक करके अपना बैंक से रजिस्टर्ड नंबर भी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। बैंक अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद डन पे क्लिक करके अगली स्क्रीन पे आपको कुछ परमिशन को अलाउ करना होगा। यहाँ पे अप्रूव डेटा शेयरिंग पे क्लिक करें। डेटा शेयरिंग अप्रूव होने के बाद रीडायरेक्ट नाउ पे क्लिक करें। इसके बाद आप पहुंच जाएंगे Kosh App की अपनी केवाईसी वाली स्क्रीन पे। अब आप देख सकते हैं कि आपके सारे स्टेप ग्रीन हो चुके हैं। इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दें, आपका ग्रुप प्रपोज हो जाएगा। इसके बाद आपके ग्रुप लोन के सभी मेंबर्स को भी अपना केवाईसी प्रोसेस कंप्लीट करना होगा। अगर आपका ग्रुप लोन अप्रूव हो जाता है तो इसके बाद आपका पोस्ट अप्रूवल प्रोसेस क्या रहेगा, चलिए ये भी देखते हैं।
स्क्रीन पे दिखाए गए तीन प्रोसेस में आप किसी भी प्रोसेस को पहले कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें आप पहले जिस भी प्रोसेस को कंप्लीट करना चाहें उस पर क्लिक करें। मान लीजिए यहाँ पे आपको पहले केवाईसी वीडियो अपलोड करना है तो अपलोड केवाईसी वीडियो पे क्लिक करें। अब अपना एक केवाईसी वीडियो बनाएं। केवाईसी वीडियो कंप्लीट होते ही आप वापस उसी स्क्रीन पे आ जाएंगे। केवाईसी वीडियो अपलोड होते ही अपलोड केवाईसी वीडियो वाला प्रोसेस ग्रीन हो जाएगा। अब ठीक इसी तरह से दूसरे प्रोसेस पे जाएं। मान लीजिए आपको नैश सबमिट करना है तो यहाँ पे सबमिट नैश पे क्लिक करें। अब अपना नैश प्रोसेस कंप्लीट करें। ठीक इसी तरह से आप अपना साइन अग्रीमेंट वाला प्रोसेस भी कंप्लीट कर सकते हैं। सारे प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद ये सारे स्टेप्स आपको ग्रीन दिखेंगे। इन केस किसी स्टेप में आपने कुछ गलत सबमिट कर दिया है और आप फिर से करना चाहते हैं तो दोबारा करने के लिए अपने लोन ग्रुप पर नीचे चैट एक्शन में रिक्वेस्ट हेल्प का ऑप्शन क्लिक करें और वहां से हमारी कस्टमर सपोर्ट टीम से कनेक्ट कर सकते हैं। वो ऑप्शन आपके लिए दोबारा खुलवा देंगे, वहां से आप ये स्टेप फिर से कंप्लीट कर सकते हैं।